हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, आज के वीडियो में हम लोग इनफाइनाइट सीरीज के क्वेश्चन बैंक को सॉल्व करने वाले हैं। ओके, जिसमें हम लोग आज 2019 के एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। हम लोग, मैं आप लोगों को अभी आपका सिलेबस दिखा देती हूँ, उसके बाद हम लोग थोड़ा सा बातें करेंगे, उसके बाद हम लोग क्लासेस को स्टार्ट करेंगे। देखिए, अगर आप में से कोई भी ऐसे स्टूडेंट जो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन नहीं है, वो टेलीग्राम चैनल्स को ज्वाइन हो जाइए। Telegram channel supriya education hub के नाम से ही आप लोगों को टेलीग्राम पे जाइएगा, सर्च कीजिएगा तो मिल जाएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएंगे। अगर आप लोग इंस्टा पे फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ भी कर सकते हैं, supriya education hub के नाम से, वहाँ भी मैं आप लोगों को मिलूँगी। चलिए देखिए ये क्या है आप लोगों का, ये है आप लोगों का सिलेबस। ओके, जिसमें से हम लोग infinite series and its convergence पढ़ चुके हैं, Comparision test पढ़ चुके हैं, Root test पढ़ चुके हैं, रेशियो टेस्ट पढ़ चुके हैं, रैब टेस्ट पढ़ चुके हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे क्या, हम लोग रैब टेस्ट का जो प्रूफ है ना वो पूछा गया था 2019 के एग्जाम में, और भी एग्जाम में पूछा गया होगा, लेकिन मैं अभी 2019 का क्वेश्चन बैंक आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड करवाने के लिए सॉल्व कर रही थी। तो देखिए इसका प्रूफ पूछा हुआ था, तो मैं सोची कल ये पढ़ाई थी तो याद तो होगा ही, तो आज हम लोग प्रूफ करवा देंगे। ओके, तो हम लोग आज रैब टेस्ट का प्रूफ कर लेंगे और ये सभी टेस्ट का एक बार पाँच मिनट हम लोग पहले रिवीजन करते हैं, फिर हम लोग प्रूफ को स्टार्ट करते हैं। आप लोग अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप लोग पहली बार आज क्लास देख रहे हैं ना, तो पहले का जितना वीडियो है ना, टोटल छः वीडियो हो चुका है इनफाइनाइट सीरीज पे, तो आप लोग वो सभी छः वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ये सेवेंथ वीडियो देखिएगा। कल हम लोग कॉची कंडेंसेशन टेस्ट पढ़ेंगे। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो देखिए, सबसे पहला वीडियो लेक्चर में हम लोग देखे थे कि किसी भी कोई भी सीक्वेंस अगर हो तो हम लोग कैसे उसको बताते हैं ये कन्वर्जेंट है या फिर डाइवर्जेंट है या फिर Oscillatory है। तो हम लोग निकालते हैं limit n tends to infinity. अगर कोई फाइनाइट क्वांटिटी आएगा तो हम लोग बोलेंगे कन्वर्जेंट है, और अगर प्लस माइनस इन्फिनिटी आएगा तो हम लोग बोलेंगे डाइवर्जेंट है, और अगर कभी कुछ और कभी कुछ और मतलब अलग अलग यूनिक वैल्यू नहीं आएगा कोई, तो हम लोग बोलेंगे Oscillatory सीक्वेंस है। देखिए, सीक्वेंस और सीरीज में एक बड़ा सा अंतर मैं बताती हूँ। अगर आप लोगों को, आप लोगों से ये पूछा जाएगा क्या ये कन्वर्जेंट सीरीज है, तो आप लोग देखिए कन्वर्जेंट सीक्वेंस में है ना आप लोग ए एन निकालते हैं। ओके, ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये छोटी छोटी बात सभी गौर नहीं करते लेकिन आप लोग कीजिएगा। अगर कन्वर्जेंट सीक्वेंस के बारे में बात किया जा रहा है तो आप लोग ए एन देखिएगा, यही कन्वर्जेंट सीरीज के बारे में बात किया जाएगा तो आप लोग एस एन देखिएगा। एस एन मतलब आप लोगों को पता ही है समेशन ऑफ टर्म्स का। ओके, तो क्या करते हैं हम लोग, कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट या Oscillatory पूछा जाता है तो हम लोग लिमिट निकालते हैं। फाइनाइट आता है तो कन्वर्जेंट, प्लस माइनस इन्फिनिटी आता है तो डाइवर्जेंट, और कोई अगर यूनिक वैल्यू नहीं आता है तो हम लोगों का हो जाता है Oscillatory. चलिए अब हम लोग देखेंगे Comparision test क्या है।
चलिए देखिए, Comparision test में हम लोग पढ़े थे, हम लोग U N upon V N निकालते हैं और अगर कांस्टेंट टर्म आता है तो हम लोग पहले चेक करते हैं वी एन कन्वर्जेंट है या फिर डाइवर्जेंट। अगर वी एन कन्वर्जेंट है तो यू एन भी कन्वर्जेंट हो जाता है, अगर वी एन डाइवर्जेंट है तो यू एन भी डाइवर्जेंट होता है। और वी एन कन्वर्जेंट है ये डाइवर्जेंट कैसे पता करते हैं, तो हम लोग वी एन कन्वर्जेंट है या फिर डाइवर्जेंट वो हम लोग पता करते हैं p series test से, आप सभी को पता ही होगा। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं p series test क्या होता है। तो जैसा कि आप सभी को पता है p series test कुछ इस प्र, इस प्रकार का होता है, summation of one by N P, और हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वन बाई एन पी है समेशन ऑफ, तो मतलब एन के जगह वन डालिए, दो डालिए, दो तीन चार पाँच ऐसे डालते जाइए और उसका समेशन ले लीजिए। यही होता है हम लोग का summation of one upon N P. तो इसमें क्या होता है, अगर एक से बड़ा है तो पी का वैल्यू अगर एक से बड़ा लेते हैं तो हम लोगों का कन्वर्जेंट होता है, और पी का वैल्यू एक से छोटा और बराबर लेते हैं तो हम लोगों का डाइवर्जेंट होता है। मतलब पी इक्वल टू वन पे आप लोगों का डाइवर्जेंट होता है ये जो सीरीज है ना वो। तो हम मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, p series test को है ना उसको एक और नाम से जाना जाता है, ऑक्सिलरी टेस्ट के नाम से भी जाना जाता है। तो अगर कहीं पे ऑक्सिलरी लिखा होगा तो आप लोग कंफ्यूज मत कीजिएगा, वो p series test का ही दूसरा नाम है। ओके, तो आप लोग Comparision test याद हो गया, मतलब कि एक बार हम लोग रिवीजन कर रहे हैं ना, आज थोड़ा देर पाँच दस मिनट रिवीजन में दे देते हैं। ओके, तो हम लोग का क्या, सबसे पहले हम लोग देखें किसी भी सीक्वेंस को हम लोग कैसे कन्वर्जेंट, डाइवर्जेंट, Oscillatory बोलते हैं। तो उसके लिए हम लोग लिमिट निकालते हैं, फाइनाइट आया तो कन्वर्जेंट, प्लस माइनस इन्फिनिटी आया तो डाइवर्जेंट, और कोई अगर यूनिक वैल्यू नहीं आता है तो हम लोगों का हो जाता है Oscillatory. उसके बाद हम लोग पढ़े Comparision test. Comparision test में क्या होता है, हम लोग U N by V N निकालते हैं। अगर कोई कांस्टेंट टर्म हम लोगों का आ जाता है तो हम लोग वी एन देखते, वी एन को चेक करते हैं, वी एन जो है हम लोग का कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट। उसके बाद अगर वी एन जो भी रहता है ना, अगर वी एन कन्वर्जेंट है तो यू एन भी कन्वर्जेंट हो जाएगा, अगर वी एन डाइवर्जेंट है तो यू एन भी डाइवर्जेंट हो जाएगा। ओके, तो हम लोग जो वी एन पता करते हैं ये कन्वर्जेंट है या डाइवर्जेंट, ये हम लोग p series test के माध्यम से पता करते हैं। p series test क्या होता है, p series test होता है हम लोगों का summation of one upon N P जो होता है ना, तो पी का जो पावर होता है ना, पी जो होता है ना वन अपॉन एन पी जो समेशन है, तो पी का वैल्यू अगर एक से बड़ा लेते हैं तो कन्वर्जेंट, और एक से छोटा और बराबर लेते हैं तो हम लोगों का हो जाता है डाइवर्जेंट। चलिए अभी तो हम लोग एग्जाम्पल एग्जाम्पल नहीं करने वाले हैं क्योंकि ये सभी कुछ हम लोग कर चुके हैं पिछले छः वीडियो में, अभी तो हम लोग जल्दी जल्दी रिवीजन कर रहे हैं। चलिए अब नेक्स्ट टेस्ट, टेस्ट देखते हैं, Root test क्या होता है। ओके, चलिए उसके बाद हम लोग पढ़े थे Root test. Root test में क्या होता है, हम लोग Root test में करते हैं यूएन के पावर वन बाई एन निकालते हैं, और यूएन के पावर वन बाई एन निकालते हैं, अगर वो लेस देन वन आता है तो हम लोग बोलते हैं सीरीज जो है हम लोग का ये कन्वर्जेंट है। अगर ग्रेटर देन वन आता है तो हम लोग बोलते हैं सीरीज जो है ये डाइवर्जेंट है, और इक्वल वन के बराबर आ जाता है तो हम लोग बोलते हैं यहाँ पे Root test जो है ये हम लोगों का फेल हो रहा है। ओके, याद है आप लोगों को क्या करते हैं Root test में? Root test में हम लोग यूएन के पावर वन बाई एन निकालते हैं, लेस देन वन आया तो कन्वर्जेंट, ग्रेटर देन वन आया तो डाइवर्जेंट, और इक्वल टू वन पे टेस्ट फेल करता है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं हम लोग का रेशियो टेस्ट क्या है।
चलिए मैं आप लोग को एक ट्रिक बताती हूँ जिससे मैं खुद याद करती हूँ। जैसे याद थोड़ी रहता है इतना, रूट में हम लोग यूएन के पावर करते हैं वन बाई एन, या फिर रेशियो में यूएन क्या करते हैं, ऐसा करके आप लोग को याद नहीं रहता होगा, मुझे भी याद नहीं रहता है ना, तो मैं ऐसे करके ट्रिक बना ली हूँ खुद से। ओके, तो रेशियो मतलब डिवाइड है, तो उससे मुझे याद रहता है। रेशियो वाला में जो है ना उसमें डिवाइड करना होता है, और रूट मतलब कुछ मल्टीप्लीकेशन रूट जो होता है चार पाँच छः ऐसे करके रूट टाइप का होता है ना, तो उसको उसके पावर में जाता है। ओके, ऐसे करके याद किए हुए मैं तो रूट बस अपने याद हो गया था, खुद से याद हो गया, बस रेशियो का मैं ट्रिक बनाई। सोची रेशियो मतलब डिवाइड होता है, तो इसमें जो भी टर्म होगा ना वो डिवाइड वाला होगा। ओके, तो हम लोग ऐसे याद किए, मैं याद की रेशियो टेस्ट में जो होता है ना वो हम लोग का U N plus one divided by U N करते हैं, और वो लेस देन वन होता है। ओके, तो लेस देन अगर U N plus one divided by U N निकालते हैं, limit of n tends to infinity, एक से कम आता है तो हम लोग बोलते हैं कन्वर्जेंट है, एक से बड़ा आता है तो हम लोग बोलते हैं डाइवर्जेंट है, और हम लोग का एक के बराबर आता है तो हम लोग टेस्ट बोलते हैं, टेस्ट जो है हम लोग का यहाँ पे फेल कर रहा है। यही रेशियो टेस्ट जब हम लोग का टेस्ट फेल करता है, जब वन के बराबर आ जाता है तो हम लोग का टेस्ट फेल करता है, तो इसी के सॉल्यूशन के लिए हम लोग को रेब टेस्ट का निर्माण किया गया था, और रेब टेस्ट इसी के सॉल्यूशन के लिए बनाया गया है। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे रेब टेस्ट क्या है, और उसके बाद हम लोग इतना जल्दी सब पूरा रिवीजन कर चुके हैं, उसके बाद हम लोग क्या देखेंगे, रेब टेस्ट का प्रूफ देखेंगे। तो चलिए हम लोग देखते हैं अब रेब टेस्ट क्या है। तो देखिए रेब टेस्ट में क्या होता है, जैसा कि हम लोग कल ही पढ़े थे, रेब टेस्ट में हम लोग का होता है कोई भी एक समेशन ऑफ यूएन, जो ये सभी तो पता ही है summation of UN positive term का होता है। आप लोग को याद क्या रखना होता है, याद रखना होता है n into U N upon U N plus one minus one divide और greater than one. Okay, n times of this जो है ना ये U N upon U N plus one minus one अगर एक से बड़ा आता है तो हम लोग बोलते हैं वहाँ जैसे जिस वैल्यू पे ब्रेक कर रहा था ना, टेस्ट फेल कर रहा था रेशियो टेस्ट, ओके, वही तो उस वैल्यू पे निकालेंगे हम लोग रेब टेस्ट की मदद से, तो वो जो आएगा ना वो आप लोग का कन्वर्जेंट हो जाएगा। अगर एक से बड़ा वैल्यू आता है और एक से छोटा आता है तो हम लोगों का डाइवर्जेंट हो जाएगा। चलिए ये तो हम लोग जान लिए रेब टेस्ट क्या होता है। अब हम लोग इसका प्रूफ देखेंगे, क्योंकि 2019 के सबसे पहला क्वेश्चन इनफाइनाइट सीरीज का सबसे पहला क्वेश्चन यही है, state and prove Rabbe test. तो चलिए हम लोग देखते हैं अब इसको। चलिए अब हम लोग क्या देखेंगे, अब हम लोग देखेंगे state and prove Rabbe test. तो रेब टेस्ट का स्टेटमेंट क्या होता है हम लोग पहले ही जान चुके हैं। रेब टेस्ट का स्टेटमेंट होता है हम लोग का n times of U N upon U N plus one minus one जो है अगर ग्रेटर देन वन क्या आएगा तो ए, मतलब कोई लिमिट का वैल्यू आता है तो ये जो वैल्यू एक से बड़ा है तो हम लोग का कन्वर्जेंट हो जाता है, और एक से कम है तो वो हम लोग का होता है डाइवर्जेंट। तो हम लोग कुछ इस प्रकार से सजा के लिखते हैं। Let us suppose that U N जो है ये एक पॉजिटिव टर्म है, मतलब ग्रेटर देन जीरो है, and limit of n tends to infinity n times of U N upon U N plus one minus one जो है वो एल के बराबर है। तो then the given series summation of U N, तो ये जो सीरीज सीरीज जो दिया हुआ है ना ये कन्वर्जेंट कब होगा, is convergent if L is greater than one, मतलब ये जो वैल्यू दिया हुआ है ना इक्वल एल के, तो ये एक से बड़ा होगा तो हम लोग का सीरीज जो है ये कन्वर्जेंट हो जाएगा, और एक से छोटा होगा एल का वैल्यू तो हम लोग का सीरीज जो होगा ये हम लोगों का हो जाएगा डाइवर्जेंट। ये हम लोग का क्या है, ये हम लोग का स्टेटमेंट है।
जो कि रेब टेस्ट जो होता है ना वही है। तो चलिए अब हम लोग प्रूफ देखेंगे। चलिए let us compare the given series summation of U N with the P series. मतलब p series test को मैं आप लोगों को बताई थी, एक और नाम से जानते हैं ऑक्सिलरी सीरीज, तो मैं यहाँ पे लिख दी हूँ ताकि आप लोग अच्छे से याद कर लीजिएगा। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा p series test क्या होता है, summation of V N. Summation of V N क्या होता है, वी एन जो होता है वन अपॉन एन के पावर पी होता है। तो हम लोग उसी को इस टाइप से भी लिख सकते हैं, वन मतलब कि एन के जगह पे अलग अलग वैल्यू रख के पूरा लिखे। ओके, तो चलिए अब हम लोग क्या जानते हैं, हम लोग जानते हैं also we know that the series of summation of V N one upon N P is convergent if P is greater than one और divergent is P is less than one. तो अभी मैं थोड़ी देर पहले आप लोगों को p series test का रिवीजन करवाई थी। रिवीजन करने का, करवाने का मकसद ही यही था ताकि आप सभी को याद हो जाए जो p series test होता है ना, तो उसमें क्या होता है, पी अगर एक से बड़ा है तो हम लोग का कन्वर्जेंट हो जाता है और एक से छोटा और बराबर है तो हम लोग का डाइवर्जेंट हो जाता है। तो यहाँ पे आप लोग समझ गए। तो वी एन हम लोग का क्या आया, वी एन आया हम लोग का one upon N upon P है। ओके, और अगर मैं वी एन प्लस वन पूछूंगी तो देखिए हम लोग का टर्म क्या है, वी एन प्लस वन। तो एन के जगह पे हम लोग एन प्लस वन रखेंगे और कुछ नहीं करेंगे। तो हम लोग यहाँ पे एन प्लस वन के पावर पी कर दिए। तो चलिए हम लोग को जैसा कि आप सभी को पता होगा रेशियो टेस्ट में हम लोग क्या करते हैं, तो रेशियो टेस्ट में हम लोग दोनों को डिवाइड करते हैं। तो हम लोग का क्या हो जाता है, V N upon V N plus one. Okay, दोनों को डिवाइड किए, बस ज़्यादा दिमाग नहीं लगाइए, दोनों को हम लोग वी एन था और एन प्लस वन भी निकाल कर डिवाइड किए। तो हम लोग वी एन है वन अपॉन एन पी और वी एन प्लस वन है ये, तो हम लोग इसको डिवाइड करेंगे। ओके, और उसके बाद एक साथ कर देंगे तो N plus one upon N के पावर पी हो जाएगा। और इसको कीजिएगा तो आप लोग डिवाइड कीजिएगा तो one plus one by N के पावर पी आ जाएगा। और आप लोग अगर बाइनोमियल एक्सपेंशन क्लास इलेवेंथ में पढ़े होंगे तो आप लोगों को पता होगा हम लोग कैसे बाइनोमियल एक्सपेंशन को तोड़ के इसको आगे बढ़ाते हैं। ओके, तो हम लोग अगर इसको करते हैं बाइनोमियल एक्सपेंशन से इसको सॉल्व, तो one plus one by N के पावर पी का जो होगा वो आएगा हम लोग का one plus P times of one by N. उसके बाद पी इंटू वन बाई, यहाँ पे वन का फैक्टोरियल भी आता है तो वन का फैक्टोरियल वन भी होता है, कोई बात नहीं। यहाँ पे वन का फैक्टोरियल, टू का फैक्टोरियल, थ्री का फैक्टोरियल, इस टाइप से आता जाएगा। और P P minus one upon one upon N square, इस टाइप से आप लोगों को बाइनोमियल एक्सपेंशन से हम लोग लिख देंगे। ओके, बाइनोमियल एक्सपेंशन तो आई थिंक आप लोगों को आता ही होगा, मैं दो मिनट में बता देती हूँ आप लोगों को क्या होता है बाइनोमियल एक्सपेंशन, ताकि जिसको नहीं आता है उनको आ जाएगा। चलिए आप सभी को मैं दो मिनट में बाइनोमियल को समझाने की कोशिश करती हूँ। देखिए वन प्लस एक्स जो होता है ना, इसके पावर अगर हम लोग एन लेते हैं तो हम लोग का इसका एक्सपेंशन क्या होता है, एन सी जीरो वन के पावर एन और एक्स के power zero. Okay, plus N C one, one के पावर जो है ना वो आप लोगों का यहाँ पे आता है एन माइनस वन और एक्स के पावर जो है ये वाला वन आ जाता है। फिर आप लोग इसको कीजिएगा तो एन सी टू और फिर वन का पावर एन माइनस टू और एन का स्क्वायर, ऐसे करते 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 लास्ट टर्म तक जाता है। ओके, ये हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोग थोड़ा सा बाइनोमियल पढ़ रहे हैं क्योंकि वहाँ पे उसके एक्सपेंशन को यूज कर दिया गया हुआ है। ओके, और इसी शायद आप लोग को नहीं समझ में आता, उसके आगे अगर मैं ऐसे ही बता देती तो आप लोग सोचते ही रह जाते, इसलिए मैं बता दी। इसका एक्सपेंशन जो होता है ये ये होता है, इतना समझ गए। उसके बाद क्या होगा, तो हम लोग इसको अगर एक्सपेंड करते हैं, एनीथिंग के पावर जीरो वन हो जाता है, वन के पावर कुछ भी कीजिएगा तो वन के पावर कुछ भी कीजिएगा तो वन आता है, तो यहाँ पे आ जाएगा आप लोग को वन। यहाँ पे एन सी वन क्या होता है, एन होता है, वन के पावर कुछ भी कीजिएगा तो आप लोग को वन ही आएगा। और यहाँ पे आप लोगों का क्या है, यहाँ पे आप लोगों का सी वन और एक्स हो जाएगा, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी टू हो जाएगा, और क्या हो जाएगा आप लोग का एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस डैश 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 इसी तरह से सी एन टाइम्स तक एक्स एन चलता जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो हम लोग यूज कर रहे हैं ना, वो यहाँ पे वन प्लस एक्स नहीं है, कुछ और है। चलिए मैं आप लोग को यहीं से समझाती हूँ ताकि यहाँ से आप लोग को अच्छे समझ में आएगा। ये एक्सपेंशन है, आप लोग को पता होना चाहिए, बाइनोमियल का एक्सपेंशन है जो कि आप लोग क्लास एलेवेंथ में पढ़े थे। अगर नहीं भी पता है तो टेंशन लेने की बात नहीं है, अब जान गए ना। वन प्लस एक्स के पावर एन का एक्सपेंशन होता है एन सी जीरो, वन की पावर एन और एक्स के पावर जीरो और एन सी वन, फिर वो ऐसी करते करते जाता है। यहाँ पे हम लोग का क्या है, देखिए पहले यहाँ पे ये देख लीजिए, यहाँ पे N plus one, N plus one by N के पावर पी है ना, तो इसको हम लोग अलग अलग डिवाइड करते हैं तो one plus one by N हो जाता है। देखिए तो यहाँ पे क्या आएगा, अच्छे से समझाऊंगी तो फिर तभी समझ में आएगा। One plus one by N के पावर हो गया आप लोगों का पी। ओके, समझ में आया? देखिए ध्यान से, वन प्लस वन के वन बाई एन के पावर हो जाएगा पी। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे थे, एन सी जीरो, मतलब एन सी जीरो, वन के पावर एन यानी फर्स्ट टर्म के पावर है एन और सेकेंड टर्म के पावर है जीरो, मतलब सेकेंड टर्म क्या है आप लोग को यहाँ पे one by N, one by N के पावर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। प्लस डैश कीजिए, मतलब प्लस एन सी वन। अब क्या है, फर्स्ट टर्म के पावर है आप लोग को एन माइनस वन और सेकेंड टर्म क्या है वन बाई एन, इसके पावर क्या है वन। ओके, और उसके बाद क्या हो जाएगा प्लस एन सी टू है, okay plus N C two है, उसके बाद वन के पावर क्या है आप लोग को एन माइनस टू और सेकेंड टर्म क्या है वन बाई एन, इसके पावर है दो। Okay, plus dash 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 इसी प्रकार से जाएगा। तो हम लोग का यहाँ से क्या आ जाएगा N C zero, N C zero जो है और वन के पावर कुछ भी कीजिएगा तो आप लोग का वन आ जाएगा। यहाँ पे क्या आएगा एन सी वन और वन के पावर एन माइनस वन, तो आप लोग को यहाँ से वन बाई एन निकल के आया। एन सी टू, यहाँ पे एन जो है ना, यहाँ पे एन मत लिखिए, यहाँ पे पी लिखिए। ओके, पी, यहाँ पे एन की जगह पे पी है, तो यहाँ पे सभी जगह आप लोगों का पी होना चाहिए। ओके, तो चलिए अब ये समझाती हूँ मैं पी सी टू कैसे निकालते हैं। तो पी सी टू निकालने का भी अलग मतलब कि ये ट्रिक समझिए, बस इतना ट्रिक समझिए। पी सी टू पी सी टू निकालना है ना, तो आप लोग को पी को घटाते हुए ले जाना है, पी पी माइनस वन कहाँ तक ले जाना है, जितना ये टर्म दिया हुआ है, तो दो टर्म दिया हुआ है तो दो टर्म लिख लिए, हो गया। ये ट्रिक से है, ऐसे सॉल्व करने का अलग तरीका है। और यहाँ पे क्या है, दो है तो दो को लेते जाइए एक तक, तो टू इंटू वन हो जाएगा। ओके, तो आप लोग को यहाँ पे आ जाएगा P into P minus one upon two, और यहाँ पे इसका वन के पावर कुछ भी कीजिएगा तो वन ही आएगा, और यहाँ पे आ जाएगा वन अपॉन एन स्क्वायर। ये पी सी टू अगर नहीं समझ में आया तो चलिए पी सी थ्री मैं समझाती हूँ। ओके, क्योंकि एक से थोड़ी समझ में आता है। तो पी सी थ्री है ना, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, पी को घटाते लिखते जाइए तीन टर्म तक, तो पी लिखे पहले, फिर एक घटाए, फिर हम लोग कहाँ, फिर एक घटा है दो, मतलब यहाँ तक गए, कितना टर्म है तीन, तो एक दो तीन, तीन टर्म हो गया, बस आगे का नहीं लिखेंगे। फिर यहाँ पे क्या है थ्री है, यहाँ टू है और यहाँ वन है, तो हम लोग थ्री टू वन लिख सकते हैं, या फिर थ्री टू वन को हम लोग फैक्टोरियल थ्री लिखते हैं। ओके, फैक्टोरियल थ्री को एक्सपेंड करके थ्री टू वन लिखते हैं। ओके, तो आप लोग एक टर्म और चाहिएगा तो बढ़ा लीजिएगा, P, P minus one, P minus two upon three का फैक्टोरियल भी लिख सकते हैं, और यहाँ पे दो का फैक्टोरियल लिखना है। ओके, टू इंटू वन को हम लोग टू का फैक्टोरियल बोलते हैं, और फाइव है ना तो five four three two one, ये फाइव फैक्टोरियल का मतलब होता है। ओके, तो हम लोग का यहाँ पे वन अपॉन एन क्यू तक आएगा। ओके, तो ये वाला जो है ना वो इसी तरीके से बाइनोमियल की मदद से ही हम लोग ये वाला लिखे हैं। मुझे समझाना जरूरी था, मैं समझा दी, नहीं तो आप लोग रात भर सोचते रहते आखिर ये हुआ कैसे, इसके बाद ये मतलब कि ये टर्म के बाद ये हुआ कैसे, इसलिए मैं आप लोगों को समझा दी। चलिए देखते हैं अब आगे क्या होता है। चलिए अब आगे हम लोग देखेंगे, केस को एज्यूम करेंगे और हम लोग प्रूफ करेंगे। पहला केस हम लोग ले रहे हैं पी जब हम लोग का एक से बड़ा होगा तो क्या होगा। तो जैसा कि ये सेकेंड लिखने का कोई मतलब नहीं है, आप लोग सीधा Comparision test ही समझिए। Comparision test में क्या था आप लोगों को पता होगा, हम लोग वी एन को देखते थे, अगर वी एन कन्वर्जेंट होता था तो यू एन भी कन्वर्जेंट हो जाता था। तो by second Comparision test summation of V N is convergent, then summation of U N is also convergent. तो चलिए यहाँ पे देखिए आप लोग, if U N upon U N plus one जो है वो बड़ा है V N upon V N plus one से। ओके, तो V N upon V N plus one हम लोग पहले ही निकाल चुके हैं, आप लोग देख चुके हैं, तो उसके जगह पे हम लोग V N upon V N plus one के जगह पे ये लिख देंगे। ओके, देखिए ध्यान से देखिए, आप सभी के पहले मैं आप लोग को एक बात बताती हूँ, आप लोग बहुत दिन से वेट कर रहे थे, दो दिन से क्लासेस नहीं आ रही थी, इसकी वजह यह थी, देखिए मैं अभी तक आप लोगों को जो पढ़ाई हूँ ना वहाँ तक का वीडियो शूट हो चुका था, उसके बाद फ़ोन का स्टोरेज फुल हो चुका था, जिसकी वजह से मैं आगे का वीडियो ही नहीं शूट कर पा रही थी। तो ओके, इस थोड़ा सा प्रूफ बताना था और ये शूट ही नहीं कर पा रही थी, तो फिर एक्सपोर्ट कैसे करती, और शूट के लिए जब जगह ही नहीं था तो एक्सपोर्ट के लिए कहाँ से रहता। ओके, तो आप लोग सब इसलिए दो दिन से वीडियो नहीं आ रही थी। मैं कुछ ऐप जो ज़रूरी ऐप था वो सब भी डिलीट करके जगह खाली की हूँ ताकि आप लोगों के लिए वीडियो प्रोवाइड करवा सकूँ, करवा सकूँ, उसके बाद फिर से डाउनलोड कर लेंगे। चलिए देखिए क्या है, यहाँ तक देख लिए। और V N upon V N plus one पहले मैं आप लोगों को बाइनोमियल एक्सपेंशन जो अभी समझाई थी ये भी आप लोग देख लिए। इसके बाद देखिए क्या होगा, इसके बाद करना कुछ नहीं है, वन को इधर कर लिए है। ओके, और फिर हम लोग इसी को सॉल्व करते गए गए हैं। ओके, ये हम लोग सिर्फ ये प्लस वन इधर था ना तो ये इधर कर लिए है और बाकी जैसे के तैसे है। उसके बाद ये एन जो है ये एन इसमें मल्टीप्लाई कर दिए है, मतलब एन इसमें से कॉमन ले लिए है। Okay, N one by N common ले लिए और एन इधर जाके मल्टीप्लाई हो गया, तो आप लोगों का ये बचेगा। उसके बाद हम लोग लिमिट लेंगे एन टेंस टू इन्फिनिटी, तो देखिए हम लोग को क्या बचेगा। Taking limit as n tends to infinity we have, तो हम लोग का ये बच जाएगा। पी हम लोग को वन से बड़ा लेना है, केस वन में हम लोग यही एज्यूम किए हैं, तो जब हम लोग वन से बड़ा लेंगे तो हम लोगों का सीरीज क्या होगा, हम लोग का summation of U N series जो है ना ये कन्वर्जेंट हो जाएगा। तो इसी प्रकार से हम लोग प्रूव करते हैं जो रैब टेस्ट में ग्रेटर देन वन लेते हैं ना वो हम लोगों का कन्वर्जेंट हो जाता है। ओके, उसके बाद केस टू में क्या करेंगे, केस टू में हम लोग पी लेस देन वन रख रखेंगे और देखेंगे क्या होगा। ये सेकेंड Comparision test लिखा हुआ ना, ये सेकेंड फेकेंड कुछ नहीं होता है, बस कैंप Comparision test ही समझिए। ओके, तो क्या होता है Comparision test में आप लोग का समेशन ऑफ वी एन देखेंगे, अगर वो डाइवर्जेंट है तो यू एन भी डाइवर्जेंट हो जाएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं। तो देखिए आप लोगों का क्या हो जाएगा, by second Comparision test if summation of V N is divergent and summation of U N is also divergent. उसके बाद हम लोग वही करेंगे, if limit of limit this लेंगे, ये लेस देन लेंगे। ओके, और हम लोग इसके जगह पे यही पीछे जो हम लोग, मैं आप लोगों को जो बाइनोमियल एक्सपेंशन से लिख के बताई थी उसके जगह पे ये लिखेंगे, आप लोग देख सकते हैं। मैं पहले से लिख के ला, लाती हूँ ताकि मैं तीस मिनट के वीडियो में या फिर बीस मिनट के वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड करवा सकूँ, क्योंकि अगर मैं ऐसा नहीं करूँगी तो मेरे मोबाइल में स्टोरेज भी नहीं है, पता नहीं कितने दिन में कंप्लीट होगा। तो आप लोग देख सकते हैं इसके जगह पे हम लोग ये लिख लिए। चलिए अब आगे देखिए, जस्ट वेट, बस अब ख़त्म ही है, तो अब लेस देन तो कर ही रहा है, उसका तो प्रूफ हो ही गया। तो हम लोग का यहाँ पर ये कर लिए, समझ में आ गया होगा ये आराम से। वन इधर ले गए हैं और फिर वन बाई एन कॉमन निकाल के एन इधर मल्टीप्लाई कर देंगे और बाकी सब वैसे ही वैसे है। और फिर हम लोग n tends to infinity limit ले लेंगे और हम लोग ये देखेंगे तो ये लेस देन वन के लिए जो है ना ये समेशन ऑफ यू एन जो होगा ना ये डाइवर्जेंट हो जाएगा। ओके, तो इसी प्रकार से हम लोग लिख देंगे limit of n tends to infinity n of, तो लेस देन वन के लिए जो है ना हम लोगों का ये प्रूफ हो गया। तो इस तरीके से आज के वीडियो में क्या देखे, इस तरीके से आज के वीडियो में हम लोग जो भी पढ़े थे अभी तक सभी के सभी मैं रिवाइज करवाई हूँ। ओके, आप लोगों का दो दिन गैप हो गया था, आप लोग समझ ही सकते हैं, मैं बता चुकी हूँ, बार बार एक ही कारण बताने का कोई मतलब है ही नहीं। और मैं ये क्वेश्चन इसलिए आप लोगों को बताई हूँ क्योंकि ये एग्जाम में आता है और हर साल आता है, तो आप लोग के एग्जाम में आएगा ही। अगर आप लोग को state and prove rabbe test जो है इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप लोग मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। ओके, पर्सनली भी कर सकते हैं या ग्रुप में तो कीजिएगा नहीं, पर्सनली कीजिएगा, मैं आप लोगों को सेंड कर दूंगी। ओके, इसका पीडीएफ जो state and prove rabbe test है ये तो फिक्स आएगा, तो आप लोग इसको याद भी कर लीजिएगा। अगर समझ में आया तो अच्छी बात है, मैथ्स है समझना जरूरी है, लेकिन नहीं भी समझ में आया तो फिर भी आप लोग को याद करना होगा। याद करना मैं आप लोग को सजेस्ट नहीं कर रही हूँ, एग्जाम में आएगा फिक्स है, अगर समझ में नहीं आया तो याद कर लीजिएगा। ओके, तो ठीक है, हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लेकिन इसको जरूर आप लोग को कल के वीडियो देखने से पहले आप लोग को state and prove rabbe test बिना देखे प्रूफ करने आना चाहिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye. Thanks for watching my video and thanks for coming supriya education hub. Okay bye, take care, पढ़ाई करते रहिएगा, all the best for your next exam. चलिए थैंक यू, बाय।